बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to learning with rizwan। और आज हम स्टूडेंट्स pak study की पैटर्न और pairing scheme देखेंगे कि क्या pairing scheme है Pak Studies 10th class की। तो पेपर टोटल 50 मार्क्स का है, दो घंटे में आपने करना होता है। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव पेपर का होता है। ऑब्जेक्टिव पेपर की जहाँ तक बात करें उसमें 10 MCQ's होते हैं आपके पास, 15 मिनट में आपने वापस करना है पेपर। और चैप्टर 6 में से दो MCQ's आते हैं, चैप्टर 7 में से भी दो MCQ's आते हैं, चैप्टर 8 में से भी, चैप्टर 9 में से भी और चैप्टर 10 में से भी, यानी हर चैप्टर से दो दो MCQ's आते हैं। सब्जेक्टिव पेपर की बात करते हैं तो पौने दो घंटे का पेपर है आपका। शॉर्ट Questions का पर पार्ट वन होता है और इसमें दो क्वेश्चन होते हैं, नौ नौ शॉर्ट क्वेश्चन दिए होते हैं और आपने दोनों सेट में से छः छः शॉर्ट क्वेश्चन करने होते हैं। जो पहला शॉर्ट क्वेश्चन है उसमें चैप्टर 6 में से पाँच शॉर्ट क्वेश्चन और चैप्टर 7 में से भी चार शॉर्ट क्वेश्चन, तो ये टोटल नौ शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं जिसमें से आपने छः करने होते हैं। इसी तरह जो शॉर्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट चैप्टर फाइव एट में से five short question, chapter nine में से थ्री शॉर्ट क्वेश्चन, चैप्टर टेन में से एक शॉर्ट क्वेश्चन और एक शॉर्ट क्वेश्चन आपको पता है टेररिज्म वाला आता है, सही है। और इस तरह करके ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन वाला चैप्टर हो जाता है। इसके बाद आ जाता है लॉन्ग क्वेश्चन का जो पोर्शन है, इसके अंदर पार्ट टू लॉन्ग क्वेश्चन 16 मार्क्स का है और क्वेश्चन नंबर 4 जो है यानी पहला लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो चैप्टर 6 में से आता है और दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन चैप्टर 7 में से और तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन आठवें चैप्टर से ए पार्ट और नौवें चैप्टर से बी पार्ट, यानी दो पार्ट्स में मुश्तमिल होता है। और इन तीन लॉन्ग क्वेश्चन में से आपने कितने करने होते हैं, सिर्फ दो करने होते हैं। तो आ, ये थी pairing scheme. आई होप आपको समझ आई होगी। कोई कंफ्यूजन हो आप नीचे कमेंट्स में से पूछ सकते हैं।